नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international biz consultant, Exim business advisor YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप हैंडीक्राफ्ट, हैंडमेड क्राफ्ट या एंटिक पीस के अंदर अगर आप पहले से एक्सपोर्ट कर रहे हो या फिर अगर आप एज एन स्टार्टअप इस प्रोडक्ट के साथ में खुद को एक्सपोर्ट का व्यापार में लाना चाहते हो तो आज ये वीडियो आपको अंत तक देखना है, क्योंकि जो ओल्ड स्कूल टेक्निक्स थे या फिर जो पुरानी स्ट्रेटेजीज थी हैंडीक्राफ्ट के लिए, वो आप यकीन मानिए after Covid era completely change हो चुकी है। इस समय कुछ नई स्ट्रेटेजी के साथ में आप लोगों को इंटरनेशनल मार्केट में अप्रोच करनी पड़ेगी, ताकि आप लोगों का जो व्यापार है, जो एक्सपोर्ट का व्यापार है, जो निर्यात का व्यापार है, वो कंटिन्यू शुरू रहे और आप लोगों को प्रॉफिट मिलता रहे। पुरानी स्ट्रेटेजी मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ओल्ड स्ट्रेटेजी के अंदर यह था कि आप लोगों के पास में जो प्रोडक्ट्स होते थे, आप लोग किसी भी तरीके से उन्हें शोबिज करते थे और जो इच्छुक व्यक्ति होते थे वो उन्हें परचेज कर लेते थे। लेकिन कोविड के बाद में पूरा सिनेरियो बदल गया है। अब हैंडीक्राफ्ट एसेंशियल प्रोडक्ट नहीं है और जब ये एसेंशियल प्रोडक्ट नहीं है तो फिर इसे किस तरीके से बेचा जाए इंटरनेशनल मार्केट में, आज इस वीडियो के अंदर आपके साथ में इन्हीं चीजों की डिस्कशन की जाएगी। इसके अलावा अगर आप हैंडीक्राफ्ट में काम करना चाह रहे हो तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, कौन-कौन से देश के अंदर आपको अच्छे भाव के अंदर आप एंटिक हैंडीक्राफ्ट का काम कर सकते हो, इस वीडियो के अंदर सारी चीजें आपको स्टेप टू स्टेप बताई जाएगी। तो आपको वीडियो के अंत तक बने रहना है, क्योंकि अगर आप वीडियो बीच में छोड़ते हो तो आपको इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन मिलेगी जो आपके किसी काम की नहीं है। ये जो ब्लॉग है, ये हमारी जो वेबसाइट है export import document dot com, जो स्पेशली ब्लॉगिंग के लिए बनाई गई है आप लोगों के लिए, पूरे हिंदुस्तान के लिए, ताकि आप लोगों को अपने टॉपिक्स के ऊपर एक ग्रिप मिले। और यहाँ पे आप देख सकते हो सारे ब्लॉग्स हैं, जो पॉपुलर वीडियोज है, स्पेशल वीडियोज होते हैं, वो वीडियोज भी यहाँ पे हैं। बाकी आप यहाँ पे एक्सपोर्ट इंपोर्ट टिप्स के ऊपर जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारे ब्लॉग्स जो हैं वो मिल जाएंगे। अगर कुछ लोगों को कोई इश्यूज होते हैं, कोई डाउट होते हैं, तो यहाँ पे चैट सेक्शन भी है, तो उसके अंदर हमारे जो नंबर्स हैं वो आपको प्रोवाइड किए गए हैं। अदरवाइज आप अपना मोबाइल नंबर, नाम और अपनी क्यूरी यहाँ पे अगर लिख के सेंड करोगे तो हमारी टीम की तरफ से आपके पास में कॉल आ जाता है आपके डाउट्स को क्लियर करने के लिए। दोस्तों, हैंडीक्राफ्ट की स्ट्रेटेजी इस टाइम पे कंप्लीटली चेंज हो चुकी है। अब कोविड के बाद में जब हम देखते हैं तो लोग जो एसेंशियल प्रोडक्ट होते हैं, यानी जो खान पान से रिलेटेड जो प्रोडक्ट हैं, उनका ज्यादा ट्रेड कर रहे हैं। बाकी जो भी गारमेंट इंडस्ट्री हो या फिर हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री हो या फिर इससे रिलेटेड या इस टाइप की जो भी इंडस्ट्रीज हैं वो इस टाइम पे बूमिंग नहीं कर रही है। रीजन सभी का सेम है, आपने और मैंने भी कोविड के बाद में इस तरीके का कोई प्रोडक्ट नहीं लिया है जो एक अदर एक्सपेंसेस के रूप में हमारे सामने आए। तो इस समय पे ये एक बड़ा संकट जो है वो इस टाइप की इंडस्ट्रीज पे आ गया है। लेकिन आज जो मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप उसे ध्यान से सुनकर अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करोगे तो आप यकीन मानिए आपके बिजनेस को आप आगे लेके जा सकते हो। जी हां दोस्तों, यहां पे जो मेन स्ट्रेटेजी है वो आपको यहां पे चेंज करनी पड़ेगी। अब आपके जो प्रोडक्ट्स हैं उन्हें आपको हेल्थ या वेल्थ इन दोनों से रिलेटेड होके दिखाना पड़ेगा। आपने एक चीज देखी होगी, चाइना का लाफिंग बुद्धा, उसने उसके पीछे एक स्टोरी बताई, एक स्ट्रेटेजी बताई कि इसे ऑफिस पे रखने से बहुत मतलब वेल्थ बढ़ती है, पैसा बढ़ता है, व्यापार बढ़ता है। और उस स्ट्रेटेजी, उस स्टोरी के बेसिस पे बहुत अच्छा चाइनीज लाफिंग बुद्धा ने व्यापार क्रिएट किया। आज आपको ऑलमोस्ट मैं बोलता हूं कि जितने भी स्टोर्स होंगे या जितनी भी दुकानें होंगी, मोर देन 50% आपको वहां पे उन दुकानों पे लाफिंग बुद्धा मिल जाएगा। जबकि क्या हमारे महात्मा बुद्ध उससे ज्यादा बड़े नहीं हैं? क्या हम हमारे जो देवी देवता हैं या हमारे धर्म से रिलेटेड जो हैं, क्या हम उन्हें इस तरीके से रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं? एब्सोल्युटली कर सकते हैं, लेकिन हमने कोई स्टोरी बनाई नहीं। हमने इस टाइप के जो भी आइटम्स हमारे पास में होते हैं या जो भी हैंडीक्राफ्ट्स के आइटम हमारे पास में होते हैं, हमने उन्हें सिर्फ एज एन हैंडीक्राफ्ट समझ के हमारे पास में रखा। हमने कोई स्टोरी उनके लिए क्रिएट नहीं की और इसी वजह से हमारे जो भी इस तरीके के पावरफुल स्ट्रेंथफुल जो प्रोडक्ट थे वो पीछे रह गए। अब उन्होंने दूसरा प्रोडक्ट लॉन्च किया जो उनका चाइनीज बाम्बू था कि ये चाइनीज बाम्बू आप रखिए, इसकी हरियाली से आपके बिजनेस में हरियाली आएगी, एक्स वाई जेड फैक्टर। क्या हमारा तुलसा जो जिसको तुलसी बोलते हैं उसका पौधा उससे ज्यादा पवित्र नहीं है? 100% है, लेकिन उसके लिए भी हमने कोई स्टोरी क्रिएट नहीं की। तो आज स्ट्रेटेजी यही है कि आपके पास में जो भी प्रोडक्ट हो, आप उन प्रोडक्ट्स को वेल्थ और हेल्थ इन दो चीजों के साथ में कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए। लाइक अगर आप कोई, जैसे टोर्टोइज हम लोगों ने पीछे देखा था, इंडिया के अंदर भी चला था कि वो एक प्लेट के अंदर कछुआ रहता है, उसमें पानी डाल दिया जाता है कि वो जितना चलेगा वेल्थ उतनी बढ़ेगी। उस टाइप की कुछ स्टोरीज आपको क्रिएट करनी पड़ेगी।
जो भी वेल्थ से रिलेटेड प्रोडक्ट हैं वो आपको स्टोरीज या उन प्रोडक्ट्स को एक्सप्लोर करने के लिए करना चाहिए। प्लस उसके अलावा आपको जो हेल्थ से रिलेटेड हो सकता है, यानी कोई पेंटिंग हो सकती है, उस पेंटिंग को आप शो कर सकते हो कि अगर ये पेंटिंग आप अपने घर में या ऑफिस में लगाते हो और उसे दिन रात देखते हो तो आपका जैसे ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है, या एक्स वाई जेड फैक्टर्स आप दिखा सकते हो। या फिर कुछ ऐसे सॉल्स हो गए या फिर कपड़े हो गए जो हैंडीक्राफ्ट के होते हैं कि उनको पहनने से शरीर में बीमारियां नहीं लगती है, एक्स वाई जेड फैक्टर। क्योंकि दोस्तों कहानियां बहुत जरूरी हैं, स्ट्रेटेजी आप लोगों को बनानी पड़ेगी। अगर आप लोग स्ट्रेटेजी चेंज नहीं करोगे तो आप यकीन मानिए आने वाले एक दो साल तक आप लोगों को कोई ओपनिंग, अच्छी ओपनिंग नहीं मिलेगी, क्योंकि ये जो सेक्टर है वो डाउन टू अर्थ आ चुका है। इस टाइम पे पूरे वर्ल्ड के अंदर इस मामले में कोई बूमिंग वाला एनवायरमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आप लोग बूमिंग ला सकते हो। जो स्ट्रेटेजी मैं आपको बता रहा हूं उस स्ट्रेटेजी को आपको यूज करना है और इस टाइप की जो भी स्टोरी या स्ट्रेटेजी आप अपनाओ उसे फिर आपको वर्ल्ड वाइड लेवल पे एक्सप्लोर करना है। बाय सोशल मीडिया, अगर आपकी वेबसाइट है तो वेबसाइट के थ्रू करो, इंटरनेशनल जो भी मार्केटिंग आप करते हो उसके थ्रू करो, या फिर आप डिजिटल मार्केटिंग के थ्रू करो, एक्स वाई जेड कोई भी फैक्टर आप यूज करो, लेकिन उस चीज को आप यूज करो दोस्तों, क्योंकि यही वो एक फैक्टर है, यही वो एक वे है जो वापस आपके बिजनेस में जान डाल सकता है। दो तरीके के हैंडीक्राफ्ट आइटम्स होते हैं इंडिया के लिए। एक कंज्यूमर गुड्स होता है डेली यूज के लिए, जैसे कोई चाय का प्याला हो गया या कुछ खाने पीने के बर्तन हो गए हैंडीक्राफ्ट के, या फिर डेकोरेटिव आइटम्स होते हैं जो स्किल्ड क्राफ्टमैन होते हैं वो लोग उसे बनाते हैं, जो ऑफिस या घर के लिए यूज किए जाते हैं। अब प्रोडक्ट की रेंज बहुत बड़ी है, लेकिन कुछ मोस्ट प्रोबेबली जो रेंज होती है उनमें cloth painting, design and development, flower painting हो गई, हैंडमेड पेपर हो गए, कश्मीरी पेंटिंग हो गई, पॉटरी वगैरह हो गया। ये इस तरीके के जो आइटम्स है वो इंटरनेशनल मार्केट में ज्यादा रन होते हैं, जो आपको आगे ले जा सकते हैं। इंडिया में बिफोर कोविड अगर देखा जाए तो एग्रीकल्चर के बाद में हैंडीक्राफ्ट का जो मार्केट था वो काफी बड़ा मार्केट माना जाता था। Second largest employment generating sector जो है वो हैंडीक्राफ्ट को माना जाता था, लेकिन इस टाइम पे हैंडीक्राफ्ट का जो मार्केट है वो डाउन है और उसी डाउन को हमें अगर अप करना है तो हमें ये सारा काम करना होगा। इसमें जो वेरियस हैंडीक्राफ्ट आइटम्स जो हैं तो textile based handicraft, clay metal and jewellery हो गया, स्टोन क्राफ्ट हो गया, ग्लास एंड सेरेमिक्स हो गए।
और जो बेस्ट सेगमेंट एरिया जिनको बोला जाता है तो जोधपुर राजस्थान में, मुरादाबाद यूपी, नरसापुर एपी और सहारनपुर यूपी, यहाँ पे जो हैंडीक्राफ्ट है वो बहुत बढ़िया बनता है और अलग-अलग टाइप का बनता है। जैसे जोधपुर में आप देखते हो वुडन का हो गया, और मुरादाबाद में आर्ट मेटल का जो होता है वो बहुत अच्छा, यानी ये कांस्य वगैरह का जो तांबे वगैरह का जो बनता है बहुत बढ़िया मुरादाबाद के अंदर इसका ब्रास वगैरह का हैंडीक्राफ्ट बनता है। इमिटेशन ज्वेलरी हो, लेस गुड्स हो, सहारनपुर के अंदर वही वुडन हैंडीक्राफ्ट वगैरह अच्छा बनता है। इसके अलावा जब आप देखोगे shawl, hand printed, art metal, imitation jewellery, ये सब हैंडीक्राफ्ट के आइटम आते हैं। अगर हम टॉप टेन डेस्टिनेशन की बात करें एक्सपोर्ट के लिए, यानी आपके लिए ओपन मार्केट के लिए, तो USA, UK, Germany, France, Netherland, Spain, Italy, UAE, Canada, Canada और बेल्जियम और लग्जमबर्ग, ये आपके लिए टॉप मार्केट है। और ये सारे आप देख सकते हो यूरोपियन यूनियन का जो पूरा एक पट्टा है वो इसके अंदर आता है। सारी जो कंट्रीज हैं वो अपने आप में इकोनॉमिकली बहुत स्ट्रॉन्ग कंट्रीज हैं। और हैंडीक्राफ्ट का एक आइटम ऐसा है, मतलब ये आइटम ही ऐसा है जिसके अंदर आपको कोई फूड लाइसेंस, कोई पेस्टिसाइड, इस टाइप के लाइसेंस की जरूरत नहीं होती है, जो इसको बहुत इजी बनाता है एक्सपोर्ट करने के लिए। पैकेजिंग आपको बहुत अच्छी रखनी पड़ती है ताकि टूट फूट ना हो, अदरवाइज आप इजीली इसे एक्सपोर्ट कर सकते हो, एज एन सिंगल पीस भी एक्सपोर्ट कर सकते हो और दो चार पीसेस भी आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। बाय एयर ये चला जाता है और अगर आपका प्रोडक्ट पसंद आता है उनको तो आप यकीन मानिए सारी चीजें उनकी तरफ से बहुत इजी वे में हो जाती है। दोस्तों यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट इसलिए है कि यहाँ पे लो कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है इसके अंदर, लेकिन यहाँ पे चॉइसेबल प्रोडक्ट होने की वजह से इसकी वैल्यू एडिशन बहुत अच्छी है, यानी हैंडीक्राफ्ट की कोई कीमत नहीं होती है। हो सकता है वो प्रोडक्ट सौ रुपए का हो, आपने आठ सौ रुपए अगर उसको बता रहे हो आप, और मुझे अगर पसंद आ गया तो मैं छह सौ में डील फाइनल करूं। हो सकता है आपने उसको तीन सौ में भी दिया तो भी आप, यानी आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन जो है वो यहाँ पे वैल्यू एडिशन जो है वो ज्यादा होता है। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि आपको एक नया मार्केट जो है वो एक्सप्लोर करने के लिए मिलता है, क्योंकि कोविड के अंदर इंडिया के अंदर फिलहाल हैंडीक्राफ्ट का मार्केट जो है वो दब चुका है। इस टाइम पे मोस्टली लॉकडाउन की सिचुएशन आप लोग देख रहे होंगे चारों तरफ। तो ये सबसे अच्छा टाइम है कि इस टाइम आप अपने ब्रांड की वैल्यू जो है वो क्रिएट कर सकते हो, अपने बिजनेस की वैल्यू क्रिएट कर सकते हो, अपने बिजनेस स्ट्रक्चर को एक्सपांड कर सकते हो। अगर आप स्टार्टअप करना चाहते हो तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, इसमें आपको कंपनी या एंटिटी एक बनानी होती है, करंट अकाउंट ओपन करना है, करंट अकाउंट के बाद में आपका आईसी कोड बनेगा, ईपीसी यानी एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल आरसीएमसी जो है वो आपको हैंडीक्राफ्ट की लगती है, जीएसटी लगेगा, एमएसएमई लगेगा और एक ट्रेडमार्क जो है वो ऑप्शनल लेवल पे आपको लगेगा, लेकिन मेरे हिसाब से वो ले लेना चाहिए क्योंकि एक ब्रांडिंग जो है वो प्रोडक्ट के साथ में बहुत जरूरी हो जाती है हैंडीक्राफ्ट जैसे एक्सपोर्ट आइटम के लिए। दोस्तों यहाँ पे दो तीन चीजें जो सबसे ज्यादा देखने वाली है कि एक तो ये पूरा मार्केट बहुत बढ़िया मार्केट जो है इस प्रोडक्ट के लिए आपको मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपको कम से कम आप मानिए कि जो जेन्युइनिटी है बायर्स की वो ज्यादा जेन्युइन बायर आपको यहाँ पे मिलेंगे। अगर वो आप लोग अच्छे तरीके से सर्च करते हो बायर्स को तो यहाँ पे ज्यादा जेन्युइन बायर आपको मिलने के चांसेस होते हैं, जो फ्रॉड वाले चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं। और इस टाइम पे कोविड के बाद में बहुत सारे लोग परेशान हैं इस चीज से कि क्या किया जाए, तो आप लोग अपने सोशल स्ट्रक्चर से अपनी वेबसाइट के थ्रू आप लोग इसको एक्सप्लोर कर सकते हो इंटरनेशनल मार्केट में। और जो स्ट्रेटेजी मैंने आप लोगों को बताई है कि अपने प्रोडक्ट्स को रिलेट करो हेल्थ या वेल्थ से, कि या तो उसके कुछ हेल्थ के फायदे होने चाहिए या फिर उसके वेल्थ के फायदे होने चाहिए, क्योंकि पूरा वर्ल्ड फिलहाल इन दो ही चीजों के अंदर अटका हुआ है, दो ही चीजों के अंदर परेशान है। तो अगर आप इन दोनों के साथ में अपने प्रोडक्ट को जोड़ देते हो तो 101% आपको ओपनिंग मिलना शुरू हो जाएगी। ये मेरा आप लोगों के साथ में दावा है इस चीज का। बाकी एक नए प्रोडक्ट के साथ में जब आप जाते हो मार्केट के अंदर तो बहुत बार आप लोगों को नॉलेज नहीं होता है, तो नॉलेज आप लोगों को इस तरीके से कि किस तरीके से आपको अपने प्रोडक्ट को एक्सप्लोर करना है, किस तरीके से प्रेजेंट करना है, ये आपको समझाना होगा। क्योंकि कई बार बहुत हल्के टाइप की चीज होती है लेकिन उसको प्रेजेंट करने का स्टाइल ऐसा हो जाता है कि उसकी वैल्यू बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो ये प्रेजेंटेशन स्टाइल, कम्युनिकेशन वे, ये आप लोगों को थोड़ा सा वर्कआउट इस पे करना है कोविड के टाइम पे। लेकिन इस टाइम पे अगर आप अपने बिजनेस की स्ट्रेंथफुल बना लेते हो, एक एक्सपांशन कर लेते हो, तो आने वाले समय में आपको बहुत बड़ी कामयाबी मिलने के आसार बन जाते हैं। तो आशा करता हूं आज इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को एक सही इंफॉर्मेशन मिली होगी। अगर आप लोग इस चीज को इंप्लीमेंट करते हो अपने बिजनेस में तो आशा करता हूं कि आप लोगों को इसका फायदा भी मिलना चाहिए। जिन लोगों के पास में वेबसाइट नहीं है उन्हें इस टाइम पे वेबसाइट के थ्रू, क्योंकि हैंडीक्राफ्ट का काम विदाउट वेबसाइट करना बहुत मुश्किल है, लोगों को समझ में नहीं आते हैं प्रोडक्ट्स, तो अगर आपके पास में वेबसाइट नहीं है तो आपको वेबसाइट जरूर बनवानी चाहिए ताकि आप अपने प्रोडक्ट्स को इंटरनेशनल मार्केट में एक्सप्लोर कर सको, दिखा सको, जो स्टोरी आप बनाना चाहते हो वो बना सको। वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करना।
शेयर करना, लाइक करना, ये आप हम सब अपने देश के लिए कर रहे हैं। आपका एक शेयर किसी जरूरतमंद का काम बना सकता है, हो सकता है वो इसी वीडियो या इसी स्ट्रेटेजी के लिए वेट कर रहा हो। आपका एक शेयर उसे अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित कर सकता है, क्योंकि वो आगे बढ़ेगा तो हमारा देश आगे बढ़ेगा। इस समय हमारे देश को बहुत ज्यादा जरूरत है कि जितना ज्यादा एक्सपोर्ट हम लोग कर सकते हैं डिफरेंट प्रोडक्ट्स में, उतना ज्यादा हम लोग स्ट्रांगली स्टैंड कर सकते हैं पूरे वर्ल्ड वाइड लेवल पे। अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। आज का टारगेट रखते हैं 200 लाइक्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। Export import document dot com website को विजिट कीजिए, जो भी आपको इंफॉर्मेशन लेनी हो यहाँ पे बहुत सारे ब्लॉग्स वीडियोज अवेलेबल हैं, तो पढ़ते रहिए, नॉलेज लेते रहिए, खुद को अपग्रेड करते रहिए, खुद के नॉलेज को बढ़ाते रहिए और साथ ही साथ में देश को भी आगे बढ़ाते रहिए। भारत भाग्य विधाता, ये इसके लिए जरूरी है आपका आगे बढ़ना। जय हिंद, जय भारत।